हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। जैसे कि आपको पता है, Master_Reasoning बुक का पूरा सॉल्यूशन कर रहे थे। हमारा चैप्टर चल रहा था कैलेंडर। कैलेंडर में Master_Reasoning की बुक में तीन एक्सरसाइज हैं, सोलह पॉइंट वन, सोलह पॉइंट टू, सोलह पॉइंट थ्री। सोलह पॉइंट थ्री और सोलह पॉइंट टू हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज सोलह पॉइंट वन भी हम कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। आज हमारा कैलेंडर का चैप्टर खत्म हो जाएगा। अगर पिछली वीडियो जा नहीं देखी है तो पिछली वीडियो जाकर जरूर देख लें, क्योंकि सारा डाउट आपका जब ही क्लियर होगा जब आप पूरी वीडियो देख लोगे। तो चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह से। क्वेश्चन नंबर सत्रह से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, यदि किसी माह की तेईसवीं तारीख को रविवार है तो दो सप्ताह और चार दिन पहले कौन सा दिन था? तो बहुत इजी क्वेश्चन है। इसे करने के लिए आपको बिल्कुल बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। बेसिक नॉलेज क्या है, मैंने बताया तुम्हें, सात सप्ताह कितने दिन, सात दिन, ठीक है। कोई भी दिन सात दिन बाद रिपीट होता है, ठीक है। मान लो मैं कहूँ तुमसे एक तारीख का सोमवार है, ठीक है, एक तारीख सोमवार, ठीक है, जो मैंने पिछली वीडियो में करा दिया, अगर पिछली वीडियो नहीं देखी जाकर देख लो। सोमवार है तो सात दिन बाद वही दिन रिपीट होगा। अगर मैं इसमें सात जोड़ देता हूँ तो आठ तारीख को भी सोमवार ही होगा, ठीक है। इससे पता चलता है सात दिन बाद या सात दिन पहले वही दिन रिपीट होता रहता है। तो चलो अब क्वेश्चन पाते हैं। क्वेश्चन तेईस तारीख को रविवार है, ठीक है, तेईस तारीख रविवार, क्वेश्चन खत्म। तेईस तारीख रविवार, ठीक है। मुझे दो सप्ताह पहले, फिर पहले पता नहीं दो सप्ताह, सप्ताह सात दिन, ठीक है, दो सप्ताह पहले भी मेरे दिमाग में आ जाएगा कि दो सप्ताह पहले ही वही दिन रहा होगा रविवार ही। तो दो सप्ताह मतलब चौदह दिन पहले, चौदह में इसमें माइनस कर दूंगा, कितने बचेगा, नौ तारीख। नौ तारीख को भी क्या होगा, मेरा रविवार होगा। अब इसमें बोला है दो सप्ताह और चार दिन पहले, ठीक है। अब इससे भी चार दिन पहले बताना, नौ तारीख से भी चार दिन पहले, तो एक दो तीन चार, चार ही लाइन खींचनी है। अगर पिछली वीडियो नहीं देखी जाकर जरूर देख लें, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा कैसे इन क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। सोलह पॉइंट टू एक्सरसाइज में ज़्यादातर क्वेश्चन है ये। तो नौ तारीख का रविवार था, नौ तारीख का रविवार था, ये कितनी ता-, ये कित क्या रहा होगा, ये शनिवार, ये शुक्र, ये बृहस्पति और ये रहा होगा मेरा बुधवार, ठीक है। क्या रहा होगा, बुधवार। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या, क्वेश्चन नंबर अठारह है, किसी महीने में तीन दिन बाद चार तारीख को शनिवार आता है। क्या बोल रखा है इसमें, चार तारीख को शनिवार, ठीक है, चार तारीख शनिवार।
तो उसी महीने की सत्ताईस तारीख को कौन सा दिन होगा? सत्ताईस तारीख को मुझे दिन बताना है। तो मैंने क्या बताया तुम्हें, सात का कोई भी गुणज इस संख्या में जोड़ देंगे तो वही दिन आएगा। मान लो सात या इक्कीस, सात या इक्कीस अगर मैं इसमें जोड़ देता हूँ, चार में जब मैं इक्कीस जोड़ूंगा कितना हो जाएगा, पच्चीस तारीख। पच्चीस तारीख को भी क्या आएगा मेरा, शनिवार, ठीक है। बताना कौन सी तारीख को है मुझे, सत्ताईस तारीख को। तो छब्बीस को क्या होगा, रविवार। सत्ताईस तारीख को होगा सोमवार। क्या होगा, सोमवार। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का क्या आंसर हो जाएगा हमारा, ए सोमवार। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस ये है, तीस दिन के एक माह में पांच शनिवार हैं, माह का प्रथम दिन कौन सा होगा? बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तीस दिन का कोई महीना है, ठीक है, तीस दिन का कोई महीना है, ठीक है, उसमें पांच शनिवार हैं। तो मान लिया मैंने तीसवां दिन जो है वो ही शनिवार है, ठीक है। मैंने मान लिया क्योंकि पांच शनिवार हाईएस्ट पांच ही हो सकते हैं, ठीक है, पांच शनिवार हैं तो लास्ट में मान लिया मैंने कि तीस तारीख को शनिवार होगा। अब मुझे बताएंगे, ये मैंने पांचवा शनिवार मान लिया, ठीक है, पांचवा। अब मेरा चौथा शनिवार, इसका मतलब सात दिन पहले होगा, सात दिन पहले इसका मतलब तेईस तारीख को, तेईस तारीख को शनिवार होगा। कौन सा, चौथा, फोर्थ शनिवार, ठीक है। फिर माइनस सात करेंगे इसमें से, फिर कितनी तारीख को होगा, सोलह तारीख को होगा। जब तेईस में से माइनस सात करेंगे सोलह तारीख आएगी शनिवार, ठीक है, थर्ड। फिर माइनस सात करेंगे सोलह में से कितने, एक नौ तारीख को होगा फिर शनिवार सेकंड। फिर फर्स्ट शनिवार जो होगा वो कितने, दो तारीख को होगा, क्योंकि जब इसमें सात माइनस करेंगे नौ में से दो तारीख आएगी, क्या आएगा, शनिवार। कौन सा, फर्स्ट शनिवार। तो मैंने देखा पांच शनिवार हमारे इसमें हो गए, ठीक है। तो इसने पूछा है तो माह का प्रथम दिन कौन सा होगा, तो दो तारीख का शनिवार है तो एक तारीख का क्या होगा, शुक्रवार। क्या होगा एक तारीख का, शुक्रवार। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D correct answer. अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस क्या है, छब्बीस जनवरी दो हज़ार ग्यारह से तेईस सितंबर दो हज़ार ग्यारह, इन दोनों दिनों को मिलाकर, इन दोनों दिनों को, इसका मतलब छब्बीस जनवरी को मिलाना है और तेईस सितंबर को मिलाना है, तक दिनों की संख्या बताइए। तो बिल्कुल आसानी से बता सकता है इस क्वेश्चन कोई भी स्टूडेंट। छब्बीस जनवरी से, ठीक है, छब्बीस जनवरी भी काउंट करनी है, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस का मतलब छः दिन काउंट करनी है, ठीक है। छः दिन काउंट क्योंकि छब्बीस भी लेनी है। जनवरी के बाद क्या आएगी, फरवरी। फरवरी कितने की लेनी है, फरवरी कितने की लेनी क्योंकि ये लीप ईयर नहीं है, ये नॉर्मल ईयर है दो हज़ार ग्यारह, ठीक है। फरवरी कितनी होगी? अट्ठाईस की, अट्ठाईस प्लस फरवरी का मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और कितने सितंबर तक जाना? तेईस सितंबर तक, ठीक है। जब तुम इस सबको जोड़ोगे छः, अट्ठाईस, इकतीस, तीस, जब इनको टोटल जोड़ोगे तो तुम्हारा कितना आएगा? दो सौ इकतालीस दिन, ठीक है। कितने दिन आएंगे? दो सौ इकतालीस दिन। जोड़ लेना, इतना तो कर ही सकते हो, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। क्वेश्चन नंबर इक्कीस बहुत ईजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आया हुआ RAILWAY में, ठीक है। इसमें देने लगा पर क्वेश्चन आया हुआ RAILWAY में। ऐसे क्वेश्चन कैसे करते हैं, मैंने इस टाइप के क्वेश्चन बहुत कराए हैं। सोलह पॉइंट सोलह पॉइंट टू एक्सरसाइज देखना, ठीक है। तो आज सोमवार है, मान लिया कोई आज है ये, ठीक है, आज ये क्या है? सोमवार। तो मुझे पैंसठ दिन बाद बताना है। अब तुम अगर पैंसठ दिन बाद बताओगे तो लाइन खींचते रह जाओगे, पैंसठ दिन ही नहीं गिन पाओगे, ठीक है। तो सबसे आसान तरीका मुझे पता है, सात दिन बाद वो दिन रिपीट होता है, तो क्यों ना मैं इस पैंसठ को सात से डिवाइड कर दूं। सात नाम तिरसठ, कितना? दो से। अगर मैं दो दिन बाद बता दूं या पैंसठ दिन बाद बता दूं, दिन सेम आना, तो क्यों ना मैं दो दिन बाद बताऊं, क्योंकि पैंसठ दिन मेरी टाइम निकल जाएगा और मुझसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो दो दिन बाद बता दूंगा मैं, तो दो दिन बाद इसका मतलब दो लाइन खींचेंगे, ठीक है। सोमवार का मंगल, ये क्या आ जाएगा हमारा? बुधवार। Option number option number A हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का लाभ उठा सकें। और जो भी कमी रह रही है, जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है, उसे कमेंट करके ज़रूर बताया करो, जिससे मुझे पता चल सके कि किस चीज़ की कमी रह रही है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस बहुत इजी क्वेश्चन है। यदि किसी वर्ष जो, ये बहुत ध्यान से देखना है, ठीक है, जो अधिवर्ष न हो, अधिवर्ष मतलब लीप ईयर न हो, जो लीप ईयर न हो का पहला दिन शुक्रवार हो तो उस वर्ष का आखिरी दिन कौन सा होगा, ठीक है। इसने बोला रखा कोई नॉर्मल ईयर है, ठीक है, उस नॉर्मल ईयर का पहला दिन शुक्रवार है, ठीक है। क्या बोल रखा है इसने? नॉर्मल ईयर। इसने पहले यहाँ बोल दिया जो अधिवर्ष न हो, अधिवर्ष मतलब लीप ईयर न हो, इसका मतलब नॉर्मल ईयर है, ठीक है, नॉर्मल ईयर फर्स्ट पहला दिन, ठीक है, पहला दिन फर्स्ट डे लिख सकते हैं, ठीक है। पहला दिन क्या है? शुक्रवार।
ठीक है, तो लास्ट का दिन बताना है, तो उस वर्ष का आखिरी दिन, ठीक है। फर्स्ट जनवरी तो शुक्रवार हो गया, तो इकतीस दिसंबर को बताना है। तो ध्यान रखना, कोई भी नॉर्मल ईयर हो तो उसका पहला और लास्ट का दिन सेम होता है, ठीक है। तो इकतीस दिसंबर को भी शुक्रवार ही होगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे, कोई भी अगर नॉर्मल ईयर है तो उसका पहला और आखिरी दिन सेम होता है। पहला और आखिरी मतलब पहली जनवरी और इकतीस दिसंबर का दिन सेम होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, दी गई समस्या के आधार पर दिन ज्ञात कीजिए। यदि नवंबर की पहली तारीख को सोमवार पड़ता है, एक नवंबर को क्या है, सोमवार, ठीक है, तो 25 नवंबर को कौन सा दिन होगा? तो मैंने बताया सात या इक्कीस, सात का कोई भी गुण जिसमें जोड़ देना, ठीक है। इक्कीस जोड़ दिया मैंने तो कितना होगा, इक्कीस और एक बाईस नवंबर। बाईस नवंबर को तुम्हारे दिमाग में आ गया क्या होगा, सोमवार, क्योंकि सात दिन बाद वही दिन रिपीट होता है। या तो कोई सात का गुणक जोड़ो या फिर सात जोड़ो। तो बाईस तारीख का नवंबर, बाईस तारीख का क्या आ गया, सोमवार। तो तुम पच्चीस तारीख का बताना है, तो तेईस का क्या होगा, मंगल, चौबीस का बुध, पच्चीस का बृहस्पति, क्या हो जाएगा, बृहस्पतिवार। Option number B correct answer, option number B correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चौबीस, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे मैं, आप अगर फेयर कॉपी बना रहे हो तो इसे लिख लेना, जो बातें मैं बताऊं इसके लिए। किसी शताब्दी वर्ष का प्रथम दिन कौन सा नहीं हो सकता, ठीक है, किसी शताब्दी वर्ष का प्रथम दिन कौन सा नहीं हो सकता, तो आप लिख, लिख लेंगे, मैं आपको बता, बता देता हूँ, ठीक है। लिखो, किसी शताब्दी वर्ष का प्रथम दिन कौन से हो सकते हैं, पहले लिख लो कौन से हो सकते हैं, फिर उससे आप ऑप्शन लगा सकते हो। किसी शताब्दी वर्ष का प्रथम दिन कौन सा हो सकता है, तो लिखो सोमवार, ठीक है, शताब्दी वर्ष का, शताब्दी वर्ष का प्रथम दिन, जो प्रथम दिन हो सकते हैं, ठीक है। कई क्वेश्चन आप इसे सोल्व कर दोगे। नंबर एक होता है सोमवार, नंबर दो होता है मंगलवार, नंबर तीन होता है बृहस्पति, नंबर चार होता है शुक्र, नंबर पाँच होता है शनि, ठीक है।
ये किसी शताब्दी वर्ष के प्रथम दिन हो सकते हैं। अब इसमें पूछा कौन सा नहीं हो सकता, तो हमने देखा मंगलवार तो हो सकता है, हमने देखा सोमवार भी हो सकता है, ठीक है, हमने देखा शुक्रवार भी, तो हमने देखा बुधवार नहीं हो सकता। कौन सा नहीं हो सकता? बुधवार। Option number C is the correct answer, ठीक है। इन्हें लिख लेना अगर आपको नहीं लिखे हुए हैं तो फेयर कॉपी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन नंबर पच्चीस ये शताब्दी का आखिरी दिन कौन सा नहीं हो सकता। देखो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। शताब्दी का आखिरी दिन कौन सा नहीं हो सकता, इसे भी लिख लेंगे, कौन सा आखिरी दिन नहीं हो सकता। आखिरी दिन कौन सा नहीं हो सकता तो मैं बता देता हूँ कौन सा नहीं हो सकता। तो लिखेंगे मंगलवार, पहला होता मंगलवार, ऑप्शन में कुछ भी दे सकता है, ठीक है, कोई सा भी दे सकता है। दूसरा लिखेंगे बृहस्पतिवार, तीसरा लिखेंगे शनिवार, ठीक है। ये तीनों नहीं हो सकते, ठीक है। शताब्दी के आखिरी दिन ये तीनों नहीं हो सकते, पर ऑप्शन में देखना, ऑप्शन में क्या दिया है, ऑप्शन में ओनली हमारा शनिवार दिया, तो हमारा शनिवार करेक्ट आंसर हो। शनिवार की जगह यहाँ मंगलवार भी दे सकता था, ठीक है, क्वेश्चन के ऊपर बात है। तो हमारा यहाँ क्या आंसर हो जाएगा, शनिवार। Option number C correct answer. अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छब्बीस। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, यदि किसी वर्ष जो कि अधिवर्ष न हो, अधिवर्ष मतलब लीप वर्ष न हो, जो कि अधिवर्ष न हो का पहला दिन रविवार हो, तो उस वर्ष का आखिरी दिन कौन सा होगा। मैंने बताया था नॉर्मल ईयर, ठीक है, नॉर्मल ईयर, ठीक है, कोई भी नॉर्मल ईयर है तो उसकी एक जनवरी को, मान लिया इसने बोला एक जनवरी को रविवार है, ठीक है, तो उस वर्ष का आखिरी दिन इकतीस दिसंबर को भी क्या होगा, रविवार, ठीक है। नॉर्मल ईयर का फर्स्ट जनवरी और इकतीस दिसंबर सेम होता है, तो क्या हो जाएगा, रविवार। Option number B correct answer. अगला क्वेश्चन देखेंगे और लास्ट क्वेश्चन कैलेंडर का, ठीक है। यदि किसी वर्ष जो कि अधिवर्ष हो, ठीक है, इसमें बोला आपका लीप ईयर हो, ठीक है, क्या बोला है, लीप ईयर, आपके बोला है लीप ईयर हो, अधिवर्ष हो, का पहला दिन शुक्रवार है, इसका मतलब फर्स्ट जनवरी क्या है, शुक्रवार, तो उस वर्ष का अंतिम दिन इकतीस दिसंबर, ठीक है। ध्यान रखना, अगर लीप ईयर है तो उसका पहली जनवरी और इकतीस दिसंबर में एक दिन बढ़ जाता है, ठीक है, क्या बढ़ जाता है, एक दिन आगे बढ़ जाता है। शुक्रवार के बाद इसमें शनिवार हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, शनिवार, ठीक है। एक जनवरी की जो होगा उससे एक दिन अगला वाला दिन इकतीस दिसंबर को होगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी हो जरूर बताना और कमेंट करके बताना कहाँ कमी रह रही है।